अब तक हमने तारों के बारे में जानकारी ली। अब हम ये समझेंगे कि ग्रह किसे कहते हैं और ये निर्माण कैसे होते हैं। सौरमंडल के ग्रहों को उनके उपग्रह, अक्ष पर उनके झुकाव, परिभ्रमण का काल, चुंबकत्व, वायुमंडल और कड़ा या छल्ला इसके आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। सूरज से दूरी के आधार पर बुध ग्रह सूर्य के सबसे निकट है। इसकी दूरी सत्तावन दशमलव नौ दस लाख किलोमीटर है और नेपच्यून सूर्य से सबसे दूरी पर स्थित है। सूरज और नेपच्यून के बीच में चार दशमलव चार नौ पाँच करोड़ किलोमीटर की दूरी है। बुध सुबह आकाश में दिखता है, लेकिन जब वह सूरज से दूर भी होता है तब भी शाम को वो आकाश में दिखता है। बुध यह सबसे गतिमान ग्रह है। वह अठावन दशमलव छह पाँच दिनों में खुद के चारों ओर घूमता है और सूरज के चारों ओर अट्ठासी दिनों में घूमता है। बुध एकमात्र ग्रह है जिसके चारों ओर वायुमंडल का आवरण नहीं है। शुक्र सबसे चमकीला ग्रह है। ये सूर्योदय के पहले दिखाई देता है और सूर्यास्त के बाद पश्चिम की ओर दिखाई देता है। 243 दिनों में वह खुद के चारों ओर घूमता है और सूरज की एक परिक्रमा पूर्ण करने के लिए उसे 225 दिन का समय लगता है। हम जानते हैं पृथ्वी सौरमंडल का तीसरा ग्रह है। पृथ्वी सजीव सृष्टि के कारण अन्य ग्रहों से अलग है। पृथ्वी स्वयं एक चुंबक के समान है और उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र दिखाई देता है। और एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि यह सूरज से आने वाली हानिकारक किरणों को पृथ्वी के ध्रुव के क्षेत्र की ओर मोड़ता है। पृथ्वी के परिवलन का कालावधि 24 घंटे और परिभ्रमण का कालावधि तीन सौ पैंसठ दिनों का होता है। चाँद ये पृथ्वी का एक ही उपग्रह है। पृथ्वी अपने अक्ष पर तेईस एक बटा दो अंश झुकी हुई है। इस झुकाव के कारण पृथ्वी पर दिन और रात होती है, साथ ही भिन्न-भिन्न ऋतुएं भी होती हैं।
मंगल ये सौर मंडल का चौथा ग्रह है। इसके दो उपग्रह हैं। मंगल ग्रह अपने अक्ष पर 25.2 अंश झुका हुआ है। मंगल को अपना चक्कर काटने के लिए 24 घंटे और 37 मिनट का समय लगता है और सूरज की परिक्रमा करने के लिए एक दशमलव आठ आठ साल लगते हैं। मंगल पर वायुमंडल दिखाई देता है, लेकिन मंगल को कड़ी या छल्ला नहीं होता। मंगल का रंग लाल होता है और उसे लाल ग्रह कहते हैं। अधिक लोहे के प्रमाण के कारण उसका रंग लाल दिखाई देता है। सौर मंडल का सबसे लंबा और ऊंचा ओलिम्पस मॉन्स पर्वत मंगल ग्रह पर है। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह गुरु ग्रह है। पृथ्वी जैसे एक हजार तीन सौ सतानवे ग्रह आसानी से इसमें समा जाएंगे। इतना बड़ा उसका आकार है। आकार से बड़ा होते हुए भी गुरु को अपने अक्ष पर घूमने के लिए सिर्फ नौ घंटे छप्पन मिनट लगते हैं। सूर्य की एक परिक्रमा पूर्ण करने के लिए गुरु ग्रह को ग्यारह दशमलव आठ सात साल लगते हैं। गुरु नामक ग्रह सबसे ज़्यादा, गुरु ग्रह के सबसे अधिक अर्थात चौंसठ उपग्रह हैं। गुरु अपने अक्ष पर तीन पूर्णांक एक अंश झुका हुआ है और इस ग्रह को चुंबकीय क्षेत्र, वायुमंडल, कड़ी या छल्ला होता है। गुरु की तुलना में शनि को कम अर्थात सिर्फ तैंतीस उपग्रह हैं। शनि सौरमंडल का छठवां ग्रह है और आकार के अनुसार गुरु के बाद इसका नंबर आता है। शनि की कड़ी होती है। इसका वस्तुमान पृथ्वी के पचानवे प्रतिशत होता है, लेकिन घनता बहुत कम है। यदि हम उसे उसके आकार के समुद्र में डालें तब शनि ग्रह पानी पर तैरता हुआ दिखाई देगा। शनि को खुद की परिक्रमा करने के लिए 10 घंटे 40 मिनट और सूरज की परिक्रमा करने के लिए 29 साल लगते हैं। इन ग्रहों के अलावा यूरेनस भी सौर मंडल का एक ग्रह है। वह सूरज से दो दशमलव आठ सात एक अरब किलोमीटर दूरी पर है। ये सौर मंडल का सातवां ग्रह है। हम अपनी आंखों से यूरेनस नहीं देख पाते। इसे देखने के लिए दूरबीन की आवश्यकता होती है। इसका अक्ष सबसे अधिक झुका हुआ है, जिसके कारण यह ग्रह मानो अपनी परिक्रमा में लुढ़कता हुआ दिखाई देता है। यूरेनस को खुद की परिक्रमा पूर्ण करने के लिए 17 घंटे 24 मिनट लगते हैं और सूरज की परिक्रमा पूर्ण करने के लिए चौरासी वर्ष लगते हैं। यूरेनस को चुंबकीय क्षेत्र, वायुमंडल और कड़ी अर्थात छल्ला होते हैं। यूरेनस के तेरह उपग्रह हैं।
नेपच्यून ग्रह सूरज से सबसे अधिक दूरी पर है और उसे सूर्य की परिक्रमा करने में सबसे अधिक समय लगता है। 16 घंटे 11 मिनट में वह अपने अक्ष पर घूमते हुए परिवलन करता है और सूर्य की परिक्रमा करने के लिए उसे एक साल लगते हैं। यूरेनस के समान नेपच्यून को चुंबकीय क्षेत्र, वायुमंडल, कड़ी या छल्ला होते हैं। हमने आज तक ये देखा कि ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंडों को उपग्रह कहते हैं। गुरु ग्रह के सबसे अधिक अर्थात चौसठ उपग्रह हैं। पृथ्वी का एक उपग्रह है। बुध और शुक्र का एक भी उपग्रह नहीं है। ग्रहों के समान उपग्रह भी अपने अक्ष पर घूमते हैं। पृथ्वी का उपग्रह चाँद है। उस पर वायुमंडल नहीं होता। चाँद का पूरा पृष्ठ भाग गड्ढों से भरा है। चाँद का परिवलन और परिभ्रमण का काल समान अर्थात सत्ताईस दशमलव एक दिन का होता है। चाँद पृथ्वी से तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर दूरी पर है। क्या आपको पता है चाँद सौर मंडल का पांचवा बड़ा उपग्रह है। मंगल के दो उपग्रह हैं, उनके नाम फेबोस और डिमोस हैं। शनि के 33 उपग्रह हैं, उसमें से कुछ नाम मिमास, एसलेडस, टेथिस, डियोन हैं। सौर मंडल तारे, ग्रह, लघुग्रह, चाँद, उल्का इन सबसे बना हुआ है। लघुग्रह सौर मंडल का एक महत्वपूर्ण भाग है। लघुग्रह आकार में छोटा होता है और ग्रह बनना उसके लिए संभव नहीं होता। लघुग्रह छोटे और पथरीले होते हैं और वे सूरज की परिक्रमा करते हैं। ऐसे लघु ग्रहों का पट्टा मंगल और गुरु इन ग्रहों के बीच में दिखाई देता है। अनेक लघु ग्रह ग्रहों के कक्षा में ही पाए जाते हैं और वे ग्रहों के मार्ग का ही अनुसरण करते हुए सूरज की परिक्रमा करते हैं। पृथ्वी और अन्य ग्रहों के लघु ग्रह होते हैं। इनके आकार में विविधता दिखाई देती है। कुछ लघु ग्रहों का व्यास सैकड़ों मील का रहता है और कुछ अनेक कंचों की तरह छोटे होते हैं। लघु ग्रहों में विविध प्रकार के पत्थर होते हैं तो कुछ लघु ग्रहों में मृदा अथवा निकेल और लोह जैसे धातु भी पाए जाते हैं। इनके अलावा सूरज के इर्द गिर्द घूमने वाले अनेक छोटे खगोलीय पिंड हैं और ये सारे स्वतंत्र रूप से सूर्य के चारों ओर घूमते दिखाई देते हैं। उन्हें बटुग्रह कहते हैं। प्लूटो यह एक बटुग्रह माना गया है। प्लूटो नेपच्यून की कक्षा से परे कड़ियों से निर्मित एक बटुग्रह है। सूरज की एक परिक्रमा पूरी करने के लिए प्लूटो को 248 साल लगते हैं और परिवलन के लिए उसे 6.38 दिन लगते हैं।
दोस्तों, क्या आपको धूमकेतु के बारे में पता है? धूमकेतु यह खगोलीय पिंड है जो सूरज के इर्द गिर्द परिभ्रमण करते हैं। बर्फ जैसा यह छोटा सा धूमकेतु सौर मंडल का एक छोटा सा घटक है। धूमकेतु बर्फ और धूल इनसे तैयार होता है। जब यह सूरज के पास से जाता है तब गर्म होता है और गैसें छोड़ने लगता है। इसे आउट गैसिंग कहते हैं। इसके कारण एक प्रकार का दृश्य वायुमंडल तैयार हो जाता है और कभी-कभी पूंछ भी तैयार हो जाती है। धूमकेतु लघु ग्रह से भिन्न होते हैं। धूमकेतु के पास गुरुत्वाकर्षण द्वारा विस्तारित वायुमंडल होता है जो उसके केंद्रक के इर्द गिर्द रहता है। इस वायुमंडल के विभिन्न भाग हैं। वायुमंडल के मध्य भाग को कोमा कहते हैं, जो तात्काल घिरा रहता है। पूंछ उसका रेशीय भाग होता है। इसमें सूरज के हल्के दबाव के कारण और सौर वायु के जीवाणुओं के कारण कोमा से निकलने वाली धूल और गैसें होती हैं। अनादिकाल से धूमकेतु का दर्शन अशुभ माना गया है। जब धूमकेतु सूरज से दूर रहते हैं तब वे बिंदु के समान दिखाई देते हैं, लेकिन सूरज के पास आने के बाद सूरज की उष्णता से और कम फासले के कारण वे आँखों को सहजता से दिखाई देते हैं। धूमकेतु दो प्रकार के होते हैं। एक दीर्घ अवधि वाले धूमकेतु, इन्हें सूरज के इर्द गिर्द एक चक्कर पूर्ण करने के लिए 200 वर्षों से अधिक काल लगता है। Halley, Shoemaker, comet Borrelly, comet Encke ये इस प्रकार के धूमकेतु हैं। हेले ये मशहूर धूमकेतु है। मशहूर खगोल वैज्ञानिक एडमंड हेले के नाम पर इसका यह नाम रखा गया। एडमंड हेले जी ने अपने निरीक्षण के जरिए 1531, 1607 और 1682 इन वर्षों में पृथ्वी के नज़दीक वाले धूमकेतुओं की जानकारी दी थी। 1864 में इटालियन खगोल वैज्ञानिक जियोवानी डोनारी जी ने पहली बार स्टीरियोस्कोप से धूमकेतु देखा और कोमा में कार्बन और अणुओं की लंबी श्रृंखला के कारण तैयार होने वाले तीन चौड़े उत्सर्जन पट्टों को खोजा था। दोस्तों, आपने उल्कापात के बारे में सुना होगा। उल्कापात ये भी खगोलीय घटना है और जिसमें एक से अधिक उल्काएं रात के समय आसमान के एक बिंदु से निकलती हुई दिखाई देती हैं। उल्का पत्थर के टुकड़े होते हैं जो खगोलीय पिंडों के पट्टों से निर्माण होते हैं। छोटे पत्थरों के टुकड़े जब पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तब हवा के साथ होने वाले घर्षण के कारण पूरी तरह से जल जाते हैं। लेकिन कभी-कभी उल्काएं पूरी तरह से नहीं जलती और पृथ्वी के पृष्ठभाग पर गिरती हैं। उन्हें उल्कापात कहते हैं।
महाराष्ट्र के बुल्ढाना ज़िले का लोनार जलाशय इस प्रकार के उल्कापात के कारण पैंतीस हज़ार से पचास हज़ार वर्षों पहले तैयार हुआ है। कभी-कभी ये उल्का भिन्न-भिन्न खगोलीय पिंडों से गिरती है। ये सब जानकारी लेने के बाद आपको ब्रह्मांड घटकों की जानकारी मिली है, ऐसा विश्वास है। आपको उल्का वर्षाव, ग्रहण, खुले स्वच्छ आकाश के ग्रहों की पहचान हुई होगी। आपके पास इस संबंध में अनेक अंधश्रद्धाएँ हैं। इस अध्ययन से आपको ग्रह, तारे, आकाश गंगा और सभी घटनाओं की वैज्ञानिक जानकारी लेने के लिए मदद हुई होगी। सारांश, ग्रह बुध वायुमंडल नहीं, परिवलन का कालावधि अठावन दशमलव छह पाँच दिन, परिभ्रमण का कालावधि अठासी दिन। शुक्र ग्रह तेजस्वी ग्रह, परिवलन का कालावधि 243 दिन, परिभ्रमण का कालावधि 225 दिन। पृथ्वी सजीव सृष्टि वायुमंडल तेईस एक बटा दो अंश झुकी होने के कारण दिन, रात और ऋतुओं का निर्माण। परिवलन कालावधि एक दिन, परिभ्रमण कालावधि तीन सौ पैंसठ दिन। उपग्रह एक। ग्रह मंगल पच्चीस एक बटा दो अंश से झुका, इस पर होने वाले लोह के प्रमाण के कारण रंग लाल। लंबा और ऊँचा ओलंपस मॉन्स पर्वत यहाँ पर है, वायुमंडल मौजूद है। परिवलन कालावधि एक दिन सैंतीस मिनट, परिभ्रमण कालावधि एक दशमलव आठ आठ साल। उपग्रह दो। ग्रह गुरु सबसे बड़ा तीन दशमलव एक अंश से झुका, चुंबकीय क्षेत्र, वायुमंडल और कड़ा। परिवलन कालावधि नौ घंटे छप्पन मिनट, परिभ्रमण कालावधि ग्यारह दशमलव आठ सात साल। उपग्रह चौंसठ। ग्रह शनि गुरु के समान बड़ा, कड़ी है, घनता कम। परिवलन कालावधि 10 घंटे 40 मिनट, परिभ्रमण कालावधि 29 साल। उपग्रह 33। ग्रह यूरेनस सूरज से 2.8 अरब किलोमीटर दूरी पर। यूरेनस देखने के लिए दूरबीन की आवश्यकता, अंश पर सबसे अधिक झुकाव, चुंबकीय क्षेत्र, वायुमंडल। परिवलन कालावधि 17 घंटे 24 मिनट, परिभ्रमण कालावधि चौरासी साल।
उपग्रह तेरह। ग्रह नेपच्यून, चुंबकीय क्षेत्र, वायुमंडल, कड़ी और वेगवान अर्थात गतिमान वायु। परिवलन कालावधि 16 घंटे, परिभ्रमण कालावधि एक साल। ग्रह प्लूटो, जानकारी बटु ग्रह, यह नेपच्यून के पार कक्षा की कड़ी। परिवलन कालावधि छह दशमलव तीन आठ दिन, परिभ्रमण कालावधि 248 साल। उल्कापात, खगोलीय घटना। उल्का पत्थरों के टुकड़े होते हैं। रात के समय आसमान के एक बिंदु से निकलते दिखाई देते हैं। वे लघु ग्रह के पट्टे से तैयार होते हैं। छोटे पत्थरों के टुकड़े जब पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं, तब हवा से होने वाले घर्षण के कारण संपूर्णतया जल जाते हैं। लेकिन कभी-कभी उल्काएँ संपूर्णतया जलती नहीं हैं, वे पृथ्वी के पृष्ठभाग पर गिरती हैं। इसे ही उल्कापात कहते हैं। महाराष्ट्र में बुल्ढाना जिले में लोनार सरोवर इसी प्रकार के उल्कापात के कारण तैयार हुआ है।